हेलो कैसे हो आप लोग बेलकम बैक टू माई चैनल उमीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे आज हम आलू पोस्त बनाएंगे इसके लिए हम पाच आलू ले लिए हैं इसे छेल कर साफ कर लिए हैं कि अ इसे हम कट कर लिंगे इसे ज्यादा बड़ा रहा चोटा नहीं रखेंगे मेडियुम साइज गुए लिए है आ तो अ जारे आलू को इसी तरह से कट कर लें कि शारे आलू को हम कट कर लिये हैं इधर मसाले त्यार करेंगे मसाले में हम पोस्टो लिए है चार चमच पोस्टो है खस खस इसमें दो हरी मीज डाले एक साइड में हम पैन गर्म कर लिए है पैन गर्म हो गया इसमें सरसो का तेल डाले तेल गर्म कर ले इसमें कलॉंजी डाले मंग्रेल इसे डालकर भून ले अब इसमें आलू डाले इसे चला ले आलू को दो तीन मिनट भून ले आलू को हम भून लिये हैं अब हम ढक्कन लगाकर रखेंगे गैस का फ्लीम मीडियम रखेंगे ढक्कन हटाकर चेक कर लेंगे फिर से ढक्कन लगा दिये एक साइड में मसाले पीस कर त्यार कर लेते हैं कसकस को पहले सुखाई पीस लेंगे फिर इसमें पानी डाल कर पीसे पानी डाल कर पीस लिए हैं आलू को हम चेक कर लेते हैं इसमें फिर से ढक्कन लगाकर रखेंगे अभी तक आलू सॉप्ट नहीं हुए हैं इसे फिर से चेक कर लेते हैं इस ढखकन लगाकर रखेंगे और इसमें हम हल्दी डालें हल्दी डालकर भून लें इसमें हम नमक डालें नमक डालकर मिक्स कर लें इसमें हम दो हरी कटी भी मिज डालेंगे आलू गोल्डन ब्राउन हो गया है अब इसमें हम मसाले डालेंगे कसकस और हरी मिर्च का पेस्ट डाल दीए गैस का फिलिम मीडिया में रखेंगे मसाले जलेंगे नहीं मसाले डालकर भून लेते हैं इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे इसमें पानी डालकर साफ कर लिए जार में मसाले को अच्छे से भून लेंगे मेरी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें इस रेसिपी को ट्राइ करें अगर इस रेसिपी अच्छे लगी हो तो कॉमेंट करें सब्सक्राइब कर तयार है अब इसमें लास्ट में हम सर्सों का तेल डालेंगे आलो भी सॉप्ट हो गया है कि एक छोटी चमच सर्सों का तेल डालें तेल डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे गैस का फ्लेम आफ कर देंगे सब्जी हमारी रेडी है इसके बावल में निकाल लेंगे सब्जी को बावल में निकाल लेंगे थैंक यू बाई फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में में तूम्चन सब्ढ़बबबबबबबबबबब बावल